दोस्तों, कभी कभी ऐसा होता है कि torch खोलते वक्त कोई connection का वायर टूट जाता है और ये पता नहीं चल पाता है कि ये connection का वायर कहाँ से जुड़ा हुआ था। तो मैं इस Video में आपको इस torch का connection दिखाता हूँ किस प्रकार किया हुआ है। देखिए, ये है rechargeable torch. इसका connection किस प्रकार किया गया है वो मैं आपको दिखा रहा हूँ। देखिए, इस पिन पर और इस पिन पर AC 220 volt supply दिया जाता है। और इस पिन से देखिए यहाँ पर सप्लाई का एक लाइन आता है जो इसमें एक PF लगा हुआ है और ठीक इसके नीचे देखिए एक resistance लगा हुआ है। और यहाँ से ये देखिए, ये यहाँ आपको दिख रहा है वायर जुड़ा हुआ है। तो यहाँ पर दो डायोड लगा हुआ है और एक resistance लगा हुआ है। तो ये डायोड जो आप देख रहे हैं इससे नेगेटिव सप्लाई दिया जाता है इस बैटरी को चार्ज करने के लिए। और इसी में देखिए दूसरा डायोड लगा हुआ है जो ठीक इसका उल्टा लगा हुआ है, जहाँ से पॉजिटिव led को दिया जाता है और ये पॉजिटिव यहाँ से इस बैटरी को चार्ज करने के लिए दिया जाता है। अब देखिए, ये resistance इस led से जुड़ा हुआ है और यहाँ से दूसरा सप्लाई लाइन का जो वायर है यहाँ से होते हुए देखिए इस डायोड में जोड़ दिया जाता है इस जगह पर। देखिए, अब देखिए इस बैटरी का नेगेटिव मार्क देखिए यहाँ दिया हुआ है, तो ये नेगेटिव पिन हो गया और ये पॉजिटिव मार्क दिया हुआ है तो ये पॉजिटिव पिन हो गया बैटरी का। तो अब मैं आपको दिखाता हूँ। देखिए, यहाँ से नेगेटिव ये लाल वाला वायर्स होते हुए डायरेक्ट led में चला गया है। देखिए इस जगह पर यहाँ से पॉजिटिव ब्लू वाला वायर्स होते हुए ये switch के बीच वाले पिन से जुड़ा हुआ है। अब देखिए, switch के बाएं वाले पिन से एक resistance के द्वारा led को पॉजिटिव दिया जाता है। अब देखिए, switch के दाएं वाले पिन से ये एक resistance और ये दूसरे resistance, यानी दो resistance से होते हुए इस led को पॉजिटिव दिया जाता है। देखिए, ये है इसका connection.
अब मैं आपको सभी resistance का कलर दिखा देता हूं। देखिए इस resistance का कलर देख लीजिए, अब इस resistance का कलर देख लीजिए, अब इन दोनों resistance का कलर देख लीजिए। दोस्तों, अगर आप resistance का कलर कोड नहीं निकालना जानते हैं तो आप मेरा ये दो Video देख लीजिए, आपको सब समझ में आ जाएगा।